नमस्कार दोस्तों, Fitness Guru में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे बहुमूत्र रोग के बारे में। बहुमूत्र यानी कम समय में बार-बार पेशाब का आना। दोस्तों, हम आज आपको कुछ इस तरह के घरेलू उपाय बताएंगे जिसके सेवन करने से आप बहुमूत्र की शिकायत एक हफ्ते के अंदर ही दूर कर लेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारे YouTube channel Fitness Guru को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हम आपकी हेल्थ से संबंधित सभी जानकारी लेकर आते हैं, जिससे आप अपने घर पर ही औषधि बना सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। तो दोस्तों, पहला उपाय, पहले उपाय में आपको क्या-क्या सामग्री चाहिएगी वो हम आपको बताते हैं। नंबर एक, रूमी मस्तंगी, दो, दालचीनी, तीन, शक्कर। जो सामग्री हमने आपको बताई है, रूमी मस्तंगी, दालचीनी और शक्कर, इन तीनों को समान मात्रा में पीस लें। फिर उसका चूर्ण बनाकर अपने पास एक सीसी में या एक डब्बे में रख लें। अब दोस्तों, आपको क्या करना है, रोज़ सुबह व शाम को तीन ग्राम की मात्रा में आपको गर्म पानी के साथ इसका सेवन करना है। आप देखेंगे कि एक सप्ताह के अंदर ही आपकी बहुमूत्र की शिकायत दूर हो गई है। दूसरा प्रयोग, इस प्रयोग में दोस्तों आपको जो सामग्री की आवश्यकता पड़ेगी वो हम आपको बताते हैं। 20 ग्राम खसखस और 20 ग्राम गुड़। तो दोस्तों 20 ग्राम खसखस और 20 ग्राम गुड़ को आप एक साथ मिलाकर रख लें और रोज़ सुबह व शाम एक एक ग्राम जल से सेवन करें। इससे आपका बहुमूत्र रोग ठीक हो जाता है। तीसरे प्रयोग में दोस्तों आपको काला तिल व पुराना संभाग गुड़ लाना है। इन दोनों को दोस्तों एक एक ग्राम की गोलियां बनाकर रख लें, बराबर मात्रा में मिलाएं और एक एक गोली दिन में तीन बार सेवन करें। इससे आपका बहुमूत्र का रोग बहुत ही जल्दी एक सप्ताह के अंदर ठीक हो जाएगा।